Hardik Pandya की हमेशा के लिए हो गई है Team India से छुट्टी। Team India को मिल गया है हार्दिक पांड्या का Replacement. जी हां दोस्तों, कौन है वो खिलाड़ी बताएंगे आपको इस वीडियो में आगे। लेकिन इससे पहले अगर आप भी हैं Team India के फैन तो इस वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए। साथ ही चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट करना बिल्कुल भी ना भूले, जिससे हमारी अगले आने वाली कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। भारतीय क्रिकेट टीम के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से बाहर होने के बाद अचानक से बड़े बड़े बदलाव हुए हैं। रोहित शर्मा को विराट कोहली की जगह Team India का नया टी ट्वेंटी कप्तान बनाया गया है। सत्रह नवंबर से Team India न्यूजीलैंड के खिलाफ अपने ही घर में तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज खेलेगी। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में घटिया प्रदर्शन करना Team India के खिलाड़ी पर भारी पड़ गया है। इस खिलाड़ी का करियर अब खत्म होता नजर आ रहा है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में लचर प्रदर्शन करने के बाद सेलेक्टर्स ने हार्दिक पांड्या को Team India से बाहर कर दिया है। हार्दिक पांड्या से परेशान होकर सेलेक्टर्स ने बड़ा फैसला किया है। हार्दिक पांड्या को Team India से बाहर कर सेलेक्टर्स ने I P L दो हज़ार इक्कीस में धमाल मचाने वाले विस्फोटक ऑलराउंडर Venkatesh iyar को मौका दिया है। I P L दो हज़ार इक्कीस में शानदार प्रदर्शन कर Venkatesh iyar काफी चर्चा में रहे थे। कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए धमाका करते हुए Venkatesh iyar ने सभी का ध्यान अपनी ओर खींचा था। Venkatesh iyar तूफानी बैटिंग के अलावा घातक बॉलिंग में भी माहिर हैं। Venkatesh iyar ने I P L दो हज़ार इक्कीस के दस मैचों में एक सौ अट्ठाईस दशमलव चार सात के स्ट्राइक रेट से तीन सौ सत्तर रन बनाए हैं, जिसमें चार अर्धशतक भी शामिल है। दाएं हाथ के fast bowling allrounder Venkatesh Iyer का बतौर गेंदबाज टी ट्वेंटी में रिकॉर्ड शानदार रहा है। Venkatesh Iyer overall T twenty cricket में अड़तालीस मैचों में चौबीस विकेट ले चुके हैं। Venkatesh iyar ने अपने शानदार प्रदर्शन से दिखा दिया है कि वह हार्दिक पांड्या का बेहतरीन विकल्प साबित हो सकते हैं। भारतीय टी ट्वेंटी की कप्तानी छोड़ने वाले विराट कोहली के अलावा जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद शमी जैसे सीनियर खिलाड़ियों को सत्रह नवंबर से जयपुर में शुरू होने वाली टी ट्वेंटी सीरीज के लिए आराम दिया गया है। भारत की सोलह सदस्यीय टीम में I P L दो हज़ार इक्कीस में सर्वाधिक रन बनाने वाले ऋतुराज गायकवाड़ और सबसे अधिक विकेट चटकाने वाले हर्षल पटेल को भी शामिल किया गया है। तो दोस्तों, आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा हो तो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। साथ ही क्रिकेट के मैदान से जुड़ी ऐसी और खबरें पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद।